अगर आपके पास अपनी कार है और आप चाहते हैं कि आप अपनी कार है अपनी कार की राय पर देखकर भी बिजनस कर सकते हैं इसमें आप कोई और काम कर रहे होंगे और आपकी गाड़ी अलग काम पर लगी होगी आपको पता होना चाहिए कि जब भी आप अपनी गाड़ी को ओला कंपनी के साथ जोड़ते हैं तो ओला ज्राइवर प्रोवाइद न करेंगे बिजनस अगर आप कार चलाना बहुत अच्छे से जानते हैं लेकिन आपकी पास कार नहीं है तो ऐसे में पट्टे पर कार लेने की सुविधा प्रदान करती है बस इसके बदले में आपको ओला कंपनी को कुछ कमिशन देना होगा ओला कंपनी के साथ अपनी कार कैस से चुड़ें आपकी कार की कंडिशन अच्छी होनी चाहिए आप अगर खुद ड्राइवर बन रहे हैं तो ड्राइविंग लाइसेंस के आफशकता पड़ेगी यदि आप अपनी गारी में किसी ड्राइवर को रखिस सुविधा का लाब उठा रहे हैं तो कमर्शिल लाइस होना चाहिए अवश्यक दस्तावेश के साथ आपको अपने आसपास की ओला ब्रांच में जाना होगा यहां आपको एक फॉर्म दिया जाएगा जिसमें आपको अपनी कुछ डीटियस देनी होंगी इसके बाद ओला कंपनी का अधिकारी आपकी कार का निरिक्शन करने के लि अगर आपके पास कार नहीं है तो कैसे करे ओला के साथ काम कर सकते हैं इसके लिए आपको ओला की लीसले नहीं होगी जिसमें आपको सेक्योरिटी मनी 21,000 से 31,000 तक जमा करवाना होगा हाला कि यह राशी आपको बाद में वापस मिल जाएगी यह स्कीम और राशी अलग-लग गाडियों के हिसाब से होती है इस बिजनस के लिए आपको दो लाग तक का इंशूरेंस भी मिलता है साथी गाड़ी की मरमत का खर्च कंपनी उठाती है सब्सक्रिप्शन फीस के तहत हर दिन आपको अपनी कमाई का कुछ हिस्ता कंपनी को देना होगा सबी लें देन के आपको अपनी कार किस पटे पर ली है जब तक कार्डी इस पर रहेगी तब तक आपको यह राशी देनी होगी इस राशी को आटोमेटिक लिए आपकी कुल कमाई से काट लिया जाएगा बाकी की राशी आपके खाते में डाल दी जाएगी ओला कैप बिजनस से जुड़ी हो या पुरानी हरतरा की काड़ी के साथ आप उला कंपनी को जोड़ सकते हैं इसके लिए उला ने कोई सीमा निर्धारित नहीं की है बस आपकी कार अच्छी कंडिशन में होने चाहिए यह पहली शर्थ है उला कंपनी के तरफ से आपको एक मुबाइल फोन वो इंटरनेट किया जाएगा टोल टेक्स पार्किंग चार्ट जो स्टेटेक्स जैसे अधरिक चार्ट बेडिंग चार्ट में शामिल नहीं होते हैं इसके लिए आप जाहें तो अपनी पेसेंजर से ही राशी ले सकते हैं उला कैप के साथ जुड़ने और बिजनस करने के लिए सभी फॉर कर सकते हैं ओला कैप बिजनस वो भी कम इन्वेस्टमेंट में अधिक जानकारे के लिए अपना सवाल कमेंट बॉक्स में पोस्ट करें हम जल्दी आपके सवालों को जवाब देने की कोशिश करेंगे